तो सर पहले तो हमारे दर्शकों को यही बता दीजे कि माइक्रो S.I.P होती क्या है और फाइदे क्या है इसमें पैसे लगाने के कैसे करने हैं? अब सेभी यह चाहते है कि 500 रुपे से छोटी S.I.P भी आ है जो 200 रुपी के हो सकती है और इसके सेभी के इस प्रस्तावाँ पर मुचल फंड काम कर रहा है इसको नाम दिया है माइक्रो S.I.P यानि कि 500 रुपे से कम वाली S.I.P माइक्रो S.I.P है क्यों करना चाहते हैं? उसका सबसे बड़ी चीज है कि जिन लोगों की कमाई कम है जिन लोगों की सेविंग कम है वो भी एक बार मुचल फंड में S.I.P की शुरॉत कर सकते हैं दूसरा आप छोटा छोटा पैसा बनाकर भी बड़ा कॉर्पस बना सकते हैं अपना इन्वेस्मेंट गॉल हासिल कर सकते हैं तीसरा एक्विटी में लोग पैसा इसलिए बनाते है कि इन्फलेशन महंगई से ज्यादा कम ही करके देता है लोग पीरिड में इसलिए महंगई की सबसे जादा मार तो लोगों पर भती जिनकी कमाई कम है बचत कम है तो वह क्यों नहीं एसा इंवेस्मेंट करें जिसे उनके महंगई का उनका खत्रा है वह कम हो इसलिए महेंगई को कंट्रोल करने के लिए हाथ से भी बढ़िया है एक और इंटरसिंग चीज है कि आप 500 रुपए में क्या खरीज सकते हैं खुजी भी नहीं लेकिन इसलिए बहुत बढ़िया कि उन लोगों को इन्वेस्मेंट के दाएरे में लाया जाए और उनकी SIP शुरू की जाए सर ये तो आपने इसके फीचर समझा दीजी लेकिन अब मैं आपकी अडवाइज आपका टेक जानना चाहूंगी ये रिस्की है या अच्छे मौके है इसमें लेकिन एक्विटी में जब आप पैसा डालते है रिस्क तो हमेशा होती है आप यह कहीं नहीं सकते कि रिस्की नह पारा फायदा ये कि लोगों में नीमित बचत और नीमित निवेश का एक मौका दे रही है आदत बना रही है ये हैबिट होनी वह ज़रूरी है चोटी बचत करने वाले लोगों को भी फायदा मिल रहा है कम पैसे में आप एक अच्छा पोर्टफुलियों बना रहे है और ज जैसे जिसे उसकी समझ बनेगी उस समझ बनने के साथ साथ तो अच्छा पैसा भी बढ़ाएगा तो मुझे लगता है कि ये इसको एक यूँ कहें कि एक कम समझदार निवेशक को एक रिस्की प्रोड़क देने की रिस्क जो है वो ना समझे ये समझे कि ये एक निवेश का बढ़ा मौका छोटे इंवेस्टर्स को भी दिया जा रहा है ओके चलिये तो बहतरीन मौके हैं और आप अपना आप कह सकते हैं कि the first step you can take here